हाई मैं जुस्बीर अपने चैनल पे आप सब भेनों का स्वक्त करती हूं आज हम आपके लिए जे बहुत ही सुन्तर सा डिजाइन लेके आए हैं जे बहुत ही प्यारा डिजाइन है इसको आप बेबी स्वेटर में कार्डिगन में जैन स्वेटर में किसी भी परजेक्ट पे डाल सकते हैं जे जहां भी आप डिजाइन डालेंगे वहां ही सुन्तर लगेगा जैसे आपने अगर बीच में कुछ और डालना है उसके साइटों में ये डिजाइन डाल सकते हैं क्योंकि All-Purpose डिजाइन है जे हर जगा डलने वाला डिजाइन है जे और बनकर भी बहुत सु बनकर कंप्लीट ओर जाता है और इसकी एक और बात है जे रॉंग साइट से देखिये पूरा रॉंग बना जाता है वह हम आपको बताएंगे कि कैसे पूरा उल्टी-उल्टी स्लाइब बनानी है राइट साइट से देखिये जे डिजाइन कितना सुन्दर लग रहा है इसको हमने एक बेबी स्वेटर में डाल रखा है पूरा सैट बनाया था हमने बेबी स्वेटर तो वो बहुत पहले की बात है जब हमने चैनल नहीं स्टार्ट किया था तब बनाया था तो अब हमने सुचा कि वो डिजाइन आपके साथ शेर करें और जे 4 और 5 एक 4 और एक जो सीधी फली आती है 5 5 और 5 5 फंदों का डिजाइन है 4 1 4 1 5 5 5 5 ऐसे आप फंदेड आ सकते हैं जे जो डिजाइन है जे हमने 34 स्टिच्च में डाला है इतना डिजाइन आप अपने परचेक्ट के साब से 4 फंदेड रखने है फोर फंदेड रखने है बीच में आपके जे लाइन आएंगी जे लाइनों पर डिपेंड करता है कि आपके फंदेड इवन होगे जा और इसमें 2,4,6 लाइने सीधी आई है फली आई है तो फिर ए बराबर फंदेड आ जाते हैं तूटू के साब से आ जाते हैं अगर आप एक फली नहीं डालेंगे तो जे 5 फंदे हैं तो ऐसे इमन और हो जाता है और इस डिजाइन को अब हम आपके साथ बनाना शेयर करेंगे इसमें हमने देखिए सिंपल फंदे डाले हैं जे वाले सिंपल फंदे हैं तो सिंपल फंदे डाल कर ही हम डिजाइन को स्टार्ट करेंगे border आप कौन सा कोई भी बना सकते हैं तो इस design को बनाना हम start करते हैं इसके लिए हमने 19 फंदे ले रखे हैं अब 19 फंदों में हम इस design को डाल लेंगे क्योंकि इसलिए हमने start किया है कि थोड़े फंदों में ही आपको बता देंगे और जल्दी बताया जाएगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे एक फंदा हम सीधा बुनेंगे बुन लिया हम चार फंदे सीधे बुनेंगे दो जब हम start करते हैं तीन और चार तो चार फंदे हमने सीधे बुने एक फंदा हमने बिना बुने उतारा उसके बाद हमने चार फंदे सीधे बुनने है, एक, दो, तीन, और चार, चार फंदे सीधे बुनने है, एक फंदा उतारना है, चार फंदे सीधे बुनने है, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बुनने, एक फंदा उतार लिया, फिर चार फंदे सीधे बुनने है, एक, दो, 3 और last में 4 चार फंदे front में सीधे बुने है 4 लास्ट में और बीच में हमने इस फंदे को 3 फंदों को उतारा है बिना बुने अब हम second slide में है second slide एक हम फंदा सीधा उतार लेंगे ऐसे ही 2 3 और 4 चार फंदे बुनेंगे जे वाला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे क्योंकि इस साइड भी बिना बुने उतारा था, इधर भी इसको नहीं बुनेंगे, तो हमने दो बार फंदे को नहीं बुना, आगे के चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, फिर एक बिना बुने उतारेंगे ये वही वाला जो पहले नहीं बुणा था, एक, दो, तीन, चार, फिर बीना बुणे उतारेंगे, फिर चार, एक, दो, तीन, और चार, चार फंदे हमने फिर बुण लिए, दो सलाईया हमारी होगी है, अब हम थर्ड सलाई में हैं, थर्ड सलाई में हमने क्या करना है, हमने ए एक फंदा सीधा ऐसे उतार का thread अपणी तरफ करना है। अब हमने तीन फंदे उल्टे भुंणने है। मतलब चार फंदे हो जाएंगे। दो, तीन, और चार, चार फंदे हमने उल्टे भुंणे, thread उद्र किया, जो हमने दो बार बिना बुने फंदा उतारा था, उसको सीधा बुना, उसको सीधा बुन दिया, अब आगे हम चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, ना, आगे हम चार फंदे उल्टे बुनेंगे, जब हमने इस फंदे को बुनना है, थ्रड आके करेंगे, चार फंदे उल्टे फिर चार फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो तीन चार थ्रेड उदर करेंगे बिना बुने फंदे को बुन लेंगे सीधा थ्रेड अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे बुनेंगे तीन चार जे हमारी थर्ड स्लाई कंप्लीट होगी है अब हमारी फोर्थ स्लाई है फोर्थ स्लाई में हम एक फंदा सीथा ऐसे ही ड्रक्षन में उतार लेंगे और पूरी स्लाई उल्टी बुनेंगे जे वाली स्लाई हम पूरी रॉंग ही बनाएंगे ऐसे कोई फद्दा उतार ना ये फॉर्ट स्लाई है जो के हम पूरी उल्टी बुनकर complete कर लेंगे बस फॉर्ट स्लाई में हमारा design बनकर complete हुग जे देखिए बस फॉर्ट स्लाई में ही design बनकर complete हो जता है आगे फिर हमने जो फर्स्ट स्लाई है वो ही बनानी है तो हम चार फंदे सीधे बुनेंगे दो तीन और चार चार फंदे सीधे बुने इस फंदे को बिना बुने उतारा एक दो तीन और चार चार फंदे सीधे बुने इसको बिना बुने उतारा जो फली हमारी बनेगी चार फ फली को उतार लिया चार फंदे सीधे बुने, रॉंग साइद में हमने क्या करना है, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, जो उल्टे दिख रहे हैं, दो, तीन, चार, इसको बिना बुने उतारा था, तो बिना बुने ही उतारना है, एक दो तीन और चार फिर बिना बुणे को उतार दिया एक दो तीन चार बिना बुणे उतार दिया एक दो तीन और चार ऐसे ही हमने यह दो सलाइया बना ली है जो सीथी वाली है ऐसे हमने आप उल्टी लाइन आनी चाहिए इदर वो हम बनाएंगे तो हम आपको repeat करके दखा रहे हैं force line दो तीन चार चार फंदे उल्टे बुने thread उदर किया अब इस फंदे को बुनना है जो दो बार उतारा है thread उदर किया चार फंदे बुन लिए उल्टे तीन और चार thread उदर किया इसको सीधा बुना ऐसे फिर अपड़ी तरफ किया एक, दो, तीन, चार फिर उदर किया सीधा बुना फली बाला फंदा चार फंदे उल्टे बुन लिए बस तीन स्लाई जे हैं और लास्ट वाली स्लाई जो फोर्थ हमारी डिजाइन की है वो हम पूरी उल्टी बनाएगे जे देखिए फ्रेंड्स हमारा डिजाइन बनकर रेडी है और जे देखिए कितना सुन्दर लग रहा है बनकर तो ऐसे ही आप इस डिजाइन को बना सकते हैं जो के हमने 34 फंदों में डाला है तो जे कुछ ऐसा दिख रहा है डिजाइन और इसमें ऐसा दिख रहा है तो आप ऐसे ही एड़ जान बनाईए और हमें प्लीज सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक यू थैंक यू वेरी मच